हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं global citizenship education CC 6 के चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 9 तक के MCQ प्लस उसका पीडीएफ, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो कल आपका एग्जामिनेशन है तो हम लोग जानेंगे कि आज जो है आपका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, ठीक है। और चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 9 तक का ये MCQ क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखें और वीडियो को अंत तक देखें, है ना। उसके साथ साथ इसमें जानकारी मिलेगा कि और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कहाँ मिलेंगे आपको, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये पेपर को जानते हैं कि इसमें क्या-क्या क्वेश्चन है, उसके बाद हम लोग जानेंगे कि वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कहाँ मिलेंगे और पीडीएफ कैसे आपको डाउनलोड करना है सबका, ठीक है। तो देखिए अगर पहले क्वेश्चंस की बात करें, पहला क्वेश्चन में क्या है, causes of climate change. Question क्या है, काउजेज ऑफ क्लाइमेट चेंज, कि जलवायु परिवर्तन के कारण क्या है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, कि जलवायु परिवर्तन के कारण क्या है। तो ग्रीन हाउस गैस, ओजोन परत का क्षरण, प्रदूषण, ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कि ये सारे के सारे जो है जलवायु परिवर्तन के कारण है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करें, लिखा हुआ the gas which is emitted from paddy fields and increases the temperature of the land is. देखिए बोला जा रहा है ना कि वैसा गैस जो धान की खेती से उत्सर्जित होता है तथा भूमि के तापमान में वृद्धि करता है, वो कौन सा गैस कहलाता है, ठीक है। तो कौन सा गैस कहलाता है, मीथेन गैस कहलाता है। कौन सा गैस, मीथेन गैस कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप लोग का कहना था कि भैया आप इंग्लिश वाला भी बनाइए और हिंदी वाला भी बनाइए, ठीक है, तो इसलिए मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों मिक्सिंग कर दिया, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है कि which of the following gases contributes maximum to global warming. देखिए बोल रहा है ना कि वैश्विक ताप की वृद्धि करने के लिए निम्न में से कौन सी गैस का योगदान अधिकतम है। वैश्विक ताप को बढ़ाने के लिए जो है निम्न में से ऐसा कौन सा गैस है जिसका योगदान सबसे अधिक है, ठीक है। तो किसका हो जाएगा, carbon dioxide, chlorofluorocarbon, nitrous oxide की मीथेन। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका योगदान सबसे अधिक है, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा जो प्रदूषण हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग का कारण हो रहा है, वो सब किसका कारण है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा हुआ है, who among the following suggested that the change in the position of the earth on its axis is a factor in climate change. कहने का मतलब यह है कि निम्नलिखित में से किसने सुझाया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन का एक कारक है, ऐसा किसने कहा था, किसने कहा था, option number B Milutin Milankovic ने कहा था। किसने, मिलुटिन मेलेकोविच ने कहा था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या लिखा हुआ है कि which human activity is most affected by the climate. बताया जा रहा है कि मानव की ऐसी कौन सी क्रिया होती है जिससे जलवायु के सर्वाधिक प्रभावित होता है, ठीक है, जिससे क्या होता है, जलवायु सबसे अधिक प्रभावित होता है, ठीक है। तो कौन सा क्रिया, मत्स्य उद्योग, खनन, निर्माण, कृषि, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्या, डी, मीन्स कृषि से जो है जलवायु अधिक प्रभावित होती है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा हुआ है कि who conceptualised green house gases. कहने का मतलब ये है कि ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने किया था, ग्रीन हाउस गैसों का संकल्पना जो है वो किसने किया था, किसने किया था, सीसी पार्क ने, जे एन जोसेफ ने, जो, जोसेफ फॉरियर ने कि एल जाबलर ने, ठीक है, ठीक है। तो किसने किया था, जोसेफ फॉरियर ने इसका संकलन किया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछा हुआ है कि meaning of green house effect, कि हरित ग्रह का जो है ना प्रभाव का अर्थ क्या है, हरित क्रांति का जो होता है ना हरित, ठीक है, तो इसका अर्थ क्या होता है, ठीक है, इसका अर्थ होता है क्या, तो राइट आंसर हो जाएगा ए कि वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना जो है ना हरित ग्रह का प्रभाव का कारण बनता है, ठीक है, मीन्स ग्रीन हाउस इफेक्ट का कारण बनता है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या लिखा हुआ है कि what is green house effect, कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है, हरित ग्रह का क्या प्रभाव है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर, वैश्विक ताप में वृद्धि, वैश्विक ताप में कमी, सागर जल में जाल, सागर जल के ताप में वृद्धि, नदी एवं झीलों के ताप में वृद्धि। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वैश्विक ताप में वृद्धि। हरित ग्रह का क्या प्रभाव होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या प्रभाव होता है कि वैश्विक ताप में वृद्धि, कि विश्व का जो तापमान है वो क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है कि the main component of green house gases is, कहने का मतलब यह है कि ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है, ग्रीन हाउस गैस का जो है मुख्य घटक क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, मीथेन होता है, नाइट्रस ऑक्साइड होता है, कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो I think carbon dioxide नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं इसका राइट आंसर होता है, ठीक है, मुख्य घटक कोई नहीं इसका, ठीक है। हो सकता है एक बार इसको देख लीजिए, सर्च कर लीजिएगा, मेरे ख्याल से कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, ठीक है। फिर देखिए आगे लिखा हुआ है due to green house effect, कि ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण क्या होता है, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण क्या होता है, ठीक है। तो पृथ्वी के तापमान में कमी हो जाता है, पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो जाता है, पृथ्वी का तापमान स्थिर रहता है, कि कोई भी विकल्प सही नहीं है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि ग्रीन हाउस के इफेक्ट से क्या होता है कि पृथ्वी का तापमान जो है ना वो बढ़ने लगता है, क्या होता है, पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है, ठीक है।
फिर देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा हुआ क्या, which of the following is not a green house gas, कि निम्नलिखित में ऐसा ऐसा क्या है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मीथेन, नाइट्रोक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के हाइड्रोजन है, तो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपको इस प्रकार से घुमाया जा सकता है कि which of the following is not a green house gas, ये तो सेम रहेगा, इंग्लिश तो सेम रहेगा, लेकिन हिंदी घुमा देगा। क्वेश्चन क्या देगा कि निम्नलिखित में से कौन सी हरित ग्रह गैस नहीं है। ग्रीन हाउस होता है ना, तो ग्रीन हाउस को यहाँ पे हरित ग्रह दे देगा, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया है देखो, ग्रीन हाउस दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या दे देगा, हरित ग्रह, ठीक है। तो इस तरह से आपको कंफ्यूज नहीं होना, इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा नाइट्रोजन। क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन, ठीक है। क्वेश्चन दोनों सेम था लेकिन ऑप्शन यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ था, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या लिखा हुआ है, which of the following green house gases is the largest concentration in the atmosphere. देखिए बोल रहा है ना कि निम्नलिखित में से कौन सा गैस जो है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस जो है वायुमंडल में विशालतम सांद्रता में है, ठीक है, सबसे महानतम में है, सबसे मतलब सबसे ज़्यादा है, तो क्या हो जाएगा, chlorofluorocarbon, nitrous oxide, carbon dioxide, methane. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। फिर देखिए फोर्टीन में क्या लिखा हुआ है, in which of the following is the highest concentration of ozone found. क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किसमें ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता मिलती है, ट्रोपोस्फेयर में, मेसोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में कि एक्सोस्फीयर में, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी स्ट्रेटोस्फीयर में। कहाँ पे, स्ट्रेटोस्फीयर में जो है सबसे अधिक ओजोन, सर्वाधिक सांद्रता मिलती है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या लिखा हुआ है कि which of the following is produced by the reaction of ultraviolet radiation with sunlight. देखिए बोल रहा है ना कि सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया निम्न में से क्या पैदा करती है। क्वेश्चन क्या है कि सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया जो है निम्न में से क्या पैदा करती है, carbon monoxide, sulphur dioxide, ozone की फ्लोराइड्स। क्या हो जाएगा right answer, option number C, मतलब ओजोन जो है ना ओजोन गैस को पैदा करता हुआ, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या लिखा हुआ है कि what height above the earth is the ozone layer. देखिए बोल रहा है ना कि ओजोन परत से पृथ्वी, मतलब ओजोन परत जो है पृथ्वी से करीब कितने ऊंचाई पर है, ओजोन परत पृथ्वी से कितने ऊंचाई पर है, तो पचास किलोमीटर है, तीन सौ किलोमीटर, दो, दो हज़ार किलोमीटर कि तीस किलोमीटर, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर। कितना, तीस किलोमीटर जो है पृथ्वी से ऊंचाई, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में क्या लिखा हुआ है, ozone level in the stratosphere are naturally regulated by. देखिए बोल रहा ना कि समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है, किसके आधार पर, ठीक है, किसके द्वारा, नाइट्रस ऑक्साइड के द्वारा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के द्वारा, सीएफसी के द्वारा कि जलवाष्प के द्वारा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा कि नाइट्रेट ऑक्साइड के द्वारा, किसके द्वारा, नाइट्रोजन ऑक्साइड के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 18 में क्या है कि which of the following is not true for chlorofluorocarbon. देखिए बोल रहा है ना कि इनमें से ऐसा कौन है जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है, ठीक है। तो या जो है प्रातिशिकों के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, या ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है, या सप्ताह मंडल में ओजोन घटाने में उत्तरदायी है, या निचले वायुमंडल में अभिक्रियाशाली है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का सबसे बड़ा कारण होता है कि वो ओजोन परत को क्या कर रहा है, क्षरित कर रहा है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि या ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में क्या लिखा हुआ है कि एस ई जी में कंपनियों को कितने वर्षों तक कर चुकाने की आवश्यकता नहीं होती। एस ई जी कंपनी जो होता है, ठीक है, उसमें से कंपनियों को जो है कितने वर्ष तक कर नहीं चुकाना पड़ता है, छः साल तक, दस साल तक, बीस साल तक कि पाँच साल तक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मीन्स पाँच सालों तक जो है उन लोगों को टैक्स नहीं देना पड़ता, टैक्स फ्री रहते हैं वो लोग पाँच साल तक, ठीक है। लेकिन पाँच सालों के बाद जो उन लोग को टैक्स चुकाना पड़ता है। देखिए बीसवां नंबर क्वेश्चन क्या बोला है कि when was India's first national action plan of climate change launch. देखिए बोल रहा है ना कि जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना जो है कब आयोजित किया गया था, है ना, कब आयोजित किया गया था, 2000 ईस्वी में, 2008 में, 2012 में, 2015 में। तो राइट आंसर हो जाएगा क्या, 2008 ईस्वी में जो है ये लागू किया गया था, आयोजित किया गया था, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में क्या है कि 2006 में विश्व व्यापार संगठन के कितने सदस्य थे। 2006 में जो है विश्व व्यापार संगठन के कितने सदस्य थे, कितना, एक सौ उनसठ, एक सौ उनचालीस, एक सौ उनचास कि एक सौ उनहत्तर। तो राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उनचास। कुछ क्वेश्चन क्या है कि 2006 में विश्व व्यापार संगठन के कितने सदस्य थे, तो एक सौ उनचास सदस्य थे। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 22 में क्या है कि विश्व व्यापार संगठन का गठन किस वर्ष हुआ था। विश्व व्यापार संगठन का गठन जो है वो किस वर्ष हुआ था, तो किस वर्ष हुआ था, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ पंचानवे के दो हज़ार ईस्वी में। तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, लिखा हुआ क्या, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत में अपना परिचालन कहाँ से शुरू किया। क्वेश्चन क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत में अपना परिचालन जो है वो कहाँ से शुरू किया था, अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से, दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से जो है ये स्टार्ट हुआ था। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर ट्वेंटी फोर में क्या है कि वैश्वीकरण की चुनौतियां क्या है, वैश्वीकरण के क्या चुनौतियां हैं, ठीक है। विदेशी कामगारों का शोषण, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के विस्तार में कठिनाई, निर्यात करों और उच्च, निर्यात करों में उच्च शुल्क, ऊपर के सभी, ठीक है, उपरोक्त सभी जो है इसका चुनौतियां हैं, वैश्वीकरण के चुनौतियां उपरोक्त सभी है, ठीक है।
फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में क्या लिखा हुआ है कि विश्व व्यापार संगठन बहुराष्ट्रीय कंपनियों को क्या प्रदान करके मदद करता है। विश्व व्यापार संगठन जो है ना वो बहुराष्ट्रीय कंपनियों को क्या प्रदान करके मदद करता है, ठीक है। तो क्या प्रदान करता है वो? व्यापार और निवेश के लिए फंड, विदेशी श्रम उपलब्ध कराना। तो वो क्या कराता है? व्यापार एवं निवेश के लिए जो है ना फंड प्रदान कराता है, ठीक है। क्या कराता है? पैसे देता है वो लोगों को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में क्या है कि निम्नलिखित में से कौन वैश्वीकरण को बढ़ावा देता है। निम्नलिखित में से ऐसा कौन है जो वैश्वीकरण को क्या कर रहा है? बढ़ावा देता है, ठीक है। तो बाहरी व्यापार, बड़े बड़े पैमाने पर व्यापार करना, छोटे व्यापार में व्यापार करें कि आंतरिक व्यापार, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा बाह्य व्यापार, ठीक है। मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में क्या है कि वैश्वीकरण के क्या लाभ है। क्वेश्चन क्या है? वैश्वीकरण के क्या लाभ है, ठीक है। तो वैश्वीकरण का क्या लाभ हो जाएगा? नवाचार एवं प्रौद्योगिकी का उपयोग, कम उत्पादन लागत, विभिन्न नई संस्कृतियों तक पहुंच प्राप्त करना, ऊपर के सभी। तो उपरोक्त सभी इसके राइट आंसर हो जाएंगे। ये वैश्वीकरण के क्या है? लाभ हैं। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करें, लिखा हुआ वैश्विक शासन शब्द का तात्पर्य क्या है। वैश्विक शासन का तात्पर्य क्या होता है, ठीक है। तो स्थानीय सरकारी संरचनाएं, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं समन्वय, कि क्षेत्रीय आर्थिक गठबंधन, कि सैन्य गठबंधन। तो इसका राइट आंसर क्या होता है? वैश्विक शासन का राइट आंसर होता है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं समन्वय। क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं समन्वय इसका राइट आंसर होता है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में क्या है कि कौन सा संगठन प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के बीच अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग एवं नीति समन्वय के लिए प्राथमिक मंच के रूप में कार्य करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? संयुक्त राष्ट्र, विश्व व्यापार संगठन, जी सेवन की यूरोपीय संघ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जी सेवन, मतलब सातों का समूह, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या लिखा हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून जो है उसमें से किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था? तो विज्ञापन ने, आर्थिक शिखर सम्मेलन ने, विश्व युद्ध ने कि संयुक्त राष्ट्र ने? तो संयुक्त राष्ट्र ने, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों कि आज के वीडियोस में हम लोगों ने टॉप थर्टी एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में जान लिए जो आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा, क्योंकि कल आपका एग्जाम है, है ना। तो मैं अभी जो हूँ सारा का सारा पीडीएफ जो हूँ Teligram group में डाल दे रहा हूँ। अगर आप लोग Teligram group में नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द Teligram group में जुड़ जाएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन लोगों तक ये पीडीएफ पहुँच जाए, ठीक है। तो जल्द से जल्द आप लोग Teligram group में जुड़ जाएं और इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, सबका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसका प्लेलिस्ट बना करके, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं और Teligram group का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिलेगा, तो वहाँ से आप लोग Teligram group में भी जुड़ जाएँ और क्या करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा था।
अगर और भी क्वेश्चन होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।